आप मारवाड़ी कॉलेज के वेबसाइट में जाइए, official website W W W dot Marwari college Ranchi dot A C dot in. जैसे ही आप उसमें ऑनलाइन वेबसाइट में जाते हैं, ये रेड कलर का नोटिस आपको सर्कुलेट वहाँ पे दिखता है, नोटिस फॉर स्टूडेंट। वहाँ देखिए सारा ये कॉलम लिखा हुआ है, सबसे नीचे में देखिए डाउनलोड ई कल्याण Bonafide लिखा हुआ है। आपको सिंपल से इसमें क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं, यहाँ पे देखिए डाउनलोड करने का दिशा निर्देश भी दिया गया है, कैसे डाउनलोड करना है। तो आपको देखिए डाउनलोड Bonafide ऊपर में दिया हुआ certificate for boys without practical, मतलब जिनका प्रैक्टिकल नहीं है, बी ए बी कॉम में है, उनके लिए ये Bonafide है। वहीं उसके नीचे में देखिए B A B com without practical girls के लिए है, वो ऊपर में बॉयज़ के लिए, गर्ल्स गर्ल्स यहाँ गर्ल्स अपना देखेंगे, अपना सब्जेक्ट का देखिएगा। वहीं आपको बता दें boys psychology, geography, home science, BSc botany, zoology के लिए अलग से दिया हुआ है, बॉयज़ के लिए, गर्ल्स के लिए अलग से दिया हुआ है। वहीं chemistry, BSc chemistry, physics, maths का अलग से दिया हुआ है। जिसका आपका कैटेगरी है उसी पे आप जाकर के क्लिक कीजिए, आपका डाउनलोड हो जाएगा। Bonafide certificate boys without practical, MA और एम कॉम के लिए जो विदाउट प्रैक्टिकल है गर्ल्स के लिए। फिर सेम उसी तरह एम ए, एम एस सी आपका जो है उसका भी दिया हुआ है। वहीं आपको बता दें, आ, उसके बाद में नीचे में देखिए आप, नीचे में वोकेशनल कोर्स के दिए हुए हैं, जिसमें आपको दिया हुआ है अमानत बी सी वन और बी सी टू के लिए, अमानत एस टी एस सी के लिए अलग से दिया हुआ है। वहीं Bonafide जो सर्टिफिकेट है बी सी वन और बी सी टू के लिए, B C A, B C M, I T, F D और सी एन डी सबका एक ही Bonafide सर्टिफिकेट रहेगा। सब इसी को कीजिएगा जो आपका डिपार्टमेंट है। फर्स्ट ईयर हो, सेकेंड ईयर हो, थर्ड ईयर हो, यही आपका डाउनलोड होगा। वहीं आपको बता दें एस टी एस सी के लिए अलग है, वहीं पर फिर बी बी ए के लिए अलग है, बी एस सी बायोटेक के लिए अलग है, B C one, B C two और एस सी एस टी के लिए अलग है। आप देख लीजिएगा किस कैटेगरी में आते हैं उसका आप डाउनलोड करेंगे। उसी तरह just M B A, M C A का अलग है, एम एस सी बायोटेक का अलग है और एफ डी का नहीं डाला गया है, एफ डी का बहुत जल्द डाल दिया जाएगा। उसके बाद चलिए एक हम डाउनलोड करके हम यहाँ पे देखते हैं। चलिए किसी भी एक को हम डाउनलोड कर लेते हैं, क्योंकि स्टूडेंट को फिलअप करने में वहाँ पे दिक्कत हो रहा है। हम फिलअप करके देखते हैं कि इसमें दिक्कत क्या हो रहा है। जैसे ही उस पर क्लिक कीजिएगा आपका डाउनलोड हो जाएगा Bonafide सर्टिफिकेट। देखिए आप डाउनलोड हो चुका है Bonafide सर्टिफिकेट। कोशिश कीजिएगा इसको आप कलर प्रिंट आउट में निकलवाइए और कोशिश कीजिएगा दो पीस निकलवाने का, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि देखिए सबसे पहला बात है ऊपर में सबसे टॉप में देखिए यहाँ पर application number only for part one लिखा हुआ है। तो स्टूडेंट सोच ले रहे हैं ये सिर्फ पार्ट वन का है, नहीं, ये एप्लीकेशन नंबर सिर्फ पार्ट वन के लिए। यहाँ पर जो फिलअप होगा सबसे ऊपर का कॉलम में, वो सिर्फ जो वो फिलअप होगा वो सेमेस्टर वन में जो अभी है, पार्ट वन में है, उनके लिए वो सिर्फ एप्लीकेशन नंबर लिखना है जिससे उनका एडमिशन हुआ है। बाकी जो सेकेंड ईयर में है और थर्ड ईयर में है उसको एग्जाम रोल नंबर लिखना है, जो स्लैश करके इसमें आपको लिखा हुआ है application number only for part one और slash examination roll number, exam roll number, मतलब कि आपको एग्जाम रोल नंबर लिखना है जो आपका पार्ट टू और पार्ट थ्री में स्टूडेंट है। और जो पार्ट वन में है उनको अभी रजिस्ट्रेशन एग्जाम रोल नंबर नहीं मिला होगा, तो उसके लिए आपको आपका फॉर्म में जो एडमिशन हुआ है उसका एप्लीकेशन नंबर लिखना है। आधार नंबर अपना लिखिए, नाम लिखिए, अपना, अपने फादर का नाम लिखिए। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर जो है आपका डिपार्टमेंट जो है टिक कीजिए, क्लास रोल नंबर नीचे में लिखना है, क्लास रोल नंबर नीचे में रखेंगे, लिखेंगे, सेशन लिखना है और कौन सा ईयर में है। उसके बाद आपको जा कर के स्टूडेंट सिग्नेचर यहाँ करना है। उसके बाद जा कर के आपको डीएसडब्ल्यू से या आपका जो कोऑर्डिनेटर है उनसे साइन करवाना है। साइन होगा, यहाँ पे मोहर भी लगेगा, मोहर लगेगा। अप्लाई करने के बाद कुछ कुछ डिपार्टमेंट में है जिनको यहाँ पर कॉलेज में सबमिट करने के लिए कहा जा रहा होगा, तो आपको हार्ड कॉपी आकर के सबमिट करना है। अगर नहीं कहा जा रहा है तो फिर आपको सबमिट नहीं करना है। ये आपका Bonafide का प्रोसेस है। और भी किसी तरह का दिक्कत हो रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।